हेलो गुड इवनिंग, नमस्कार, कैसे हैं आप? मैं हूं करण चौधरी और आप देख रहे हैं movie Shiksha I S P YouTube channel and UGC NET के लिए Political Science Shiksha। तो आज हम पढ़ेंगे political parties के बारे में। Political parties का टॉपिक हम पहले भी पढ़ रहे थे और political parties का जो टॉपिक है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आप देखोगे तो UGC NET या यूपीएससी ऑप्शनल या टीजीटी पीजीटी परीक्षा के लिए, तो ये political parties में आपको ग्लोबल एस्पेक्ट के अकॉर्डिंग पढ़ाऊंगा, political science के अकॉर्डिंग। इसमें हम इंडिया की political parties के बारे में ज़्यादा बात नहीं करेंगे, हम बात करेंगे कि ग्लोबल लेवल पर political parties की डायमेंशन कैसे कैसे होती है। मैंने आपको इसे पिछली वाली क्लास में, जो बच्चे हम एप्लीकेशन पर देख रहे हैं, आपको इससे मैंने पिछली वाली क्लास में political parties की कुछ डायमेंशन बताई थी, तो कुछ कुछ बेसिक चीज़ें मैंने आपको समझा दी थी। लेकिन आप में से बहुत सारे विद्यार्थियों के डाउट थे कि सर जनरल, जनरल बच्चे के लिए political parties को समझना कैसे है, कैसे समझोगे जनरल बच्चे के एस्पेक्ट में। सबसे पहले हमने विचारधारा की बात करी थी, जो आपको मैंने पढ़ाया था, विचारधारा के बारे में पढ़ाया था। लेकिन आज हम एक बेसिक से चीज़ों को देख लेते हैं, विचारधारा के अलावा हम बाकी एस्पेक्ट को देख लेते हैं। देखो, political parties को जब भी आप पढ़ते हो, भाई political party आजकल की दुनिया में राजनीतिक दल जो हैं वो लोकतंत्र में बड़ा महत्वपूर्ण रोल अदा करते हैं। Political parties का एक बिग रोल है डेमोक्रेटिक सेटअप में आप देखोगे तो। तो जो political parties होती हैं, आप political parties के बारे में पढ़ोगे, political parties को आप देखोगे तो पॉलिटिकल जो पार्टीज होती हैं, ये political parties को हम तीन आधार पर डिवाइड करते हैं। अब ये तीन आधार कौन से कौन से, तीन तरीका से आप डायमेंशन डिवाइड कर सकते हो political parties की। पहली डायमेंशन हो जाती है political parties की संख्या के आधार पर, on the basis of number. यानी एक सबसे पहले आप डिवीजन करते हो कि नंबर के आधार पर political party, जैसे आपने देखा एक दलीय, आप लोग सुनते होंगे सिंगल, आ, सिंगल पार्टी सिस्टम पाया जाता है। बहुत सारे ऐसे कंट्री यहाँ सिंगल पार्टी सिस्टम आपको देखने को मिलता है। एक दलीय प्रणाली एक बेसिक एस्पेक्ट है। एक दलीय प्रणाली आप लोगों ने सुनी, जैसे आप ब्रिटेन, जैसे आप बात करो बहुत सारे कंट्री, चाइना की बात करो, चाइना में एक दलीय प्रणाली है। एक और द्विदलीय प्रणाली जिसको आप बोलते हैं डू पार्टी सिस्टम या bi party system, two party system. एक होती है बहुदलीय प्रणाली जिसको आप बोलते हैं मल्टी पार्टी सिस्टम। मैं इसके बारे में आपको डिटेल में पढ़ाऊंगा। जैसे स्विट्जरलैंड की बात करेंगे तो वहां बहु पार्टी सिस्टम है, इसको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे आज की इसी क्लास में। आप अंत तक देखोगे सब कुछ आपको मिलेगा। द्विदलीय पार्टी, जैसे इंडिया की बात करो, यहाँ पर ही बहुदलीय प्रणाली है इंडिया में भी, तो बहुत सारी political parties हैं। आज आप देख रहे हो आम आदमी पार्टी, कांग्रेस, भारतीय जनता पार्टी, बहुत सारी पार्टी इंडिया में भी है। द्विदलीय पार्टियां दो दल होते हैं, टू टू दल जो होते हैं उनकी डोमिनेंसी होती है। फॉर एग्जाम्पल जैसे ब्रिटेन की बात करो तो ब्रिटेन में आप देखें जनरली दो द्विदलीय पार्टी आपको देखने को मिलेंगी। अमेरिका की आप बात कर लो, वहां पर आप देखोगे द्विदलीय प्रणाली आपको देखने को मिल, दो पार्टी आपको देखने को मिलेंगी, कहीं कहीं एक पार्टी भी आपको देखने को मिलती है। चाइना की बात करो, नॉर्थ कोरिया की बात करो, वहां पर एक ही political party है। लेकिन आज हम जो पढ़ेंगे, हमारा जो मतलब होगा संख्या के आधार पर दलों को पढ़ने का, वो सिर्फ यही नहीं होगा कि आप कौन सी political party कहाँ पाई जाती है। हम इसके बहुत सारे डायमेंशन समझेंगे जो ऑप्शनल पेपर में या UGC NET परीक्षा में आपसे पूछे जाते हैं। Because ये तो एक साधारण विद्यार्थी भी जानता है कि political party एक दल होगा, दो दल होगा और कहाँ कौन सी पाई जाएगी। एक दल और दो दल के अलावा इसकी बहुत सारी डायमेंशन है जो आपको समझनी चाहिए, तो उनके बारे में हम बात करेंगे, मैं आपको समझाऊंगा। अगर हम बात करें विचारधारा के आधार पर, तो विचारधारा के आधार पर political parties की डायमेंशन आप देखते हो। इंडिया में आप बात करो, इंडिया में आप लोग कहते हो कि ये तो वामपंथी हैं, लेफ्टिस्ट हैं, जैसे आप कम्युनिस्ट पार्टी की बात करते हो। तो विचारधारा जो आइडियोलॉजी होती है, इसके आधार पर political parties का डिवीजन होता है। तो जो एप्लीकेशन पे आप लोग जो पढ़ रहे थे वो मैंने आपको ये पहले समझा दी थी विचारधारा के आधार पर। जैसे वामपंथी है तो इनको आप बोलते हैं लेफ्टिस्ट, मध्यम मार्गी है ये है दक्षिणपंथी जिसको आप बोलते हैं राइटिस्ट। अगर मैं इंडिया के एस्पेक्ट में आपको समझाना चाहूं तो आप देखोगे कि वामपंथी इंडिया में लेफ्टिस्ट कौन है, communist party of India CPI, वो क्या है, लेफ्टिस्ट पार्टी है, जिनकी विचारधारा बहुत रेडिकल होती है, जो एकदम खतरनाक तरीका वाली बात करते हैं, मार ताड़ देने वाली बात करते हैं, रेडिकल सोच जो लोग रखते हैं, एकदम परिवर्तनकारी क्रांतिकारी सोच जो रखते हैं। कुछ दलों की विचारधारा मध्यम मार्गी होती है, जैसे कांग्रेस की विचारधारा मध्यम मार्गी विचारधारा है। कांग्रेस पार्टी को आप तब से देखोगे, अब तक कांग्रेस पार्टी जो है वो न तो रेडिकल है, न बहुत ज्यादा व्यक्तिवादी है, न बहुत ज्यादा समाजवादी है, वो सबको आपस में लेके चलने वाली एक मध्यम मार्गी सोच की विचारधारा वाली पार्टी है। एक होता है दक्षिणपंथी विचारधारा वाली पार्टी, political party. इंडिया में आप देखोगे तो बीजेपी, भारतीय जनता पार्टी को हम लोग दक्षिणपंथी विचारधारा की पार्टी मानते हैं, क्योंकि बीजेपी क्या है, राष्ट्रवाद पे जोर देती है। वो political party जो समाज पर, समाज के महत्व पर, राष्ट्र पर, राष्ट्रवाद पर, राष्ट्र एकता पर, इन सारी चीजों पर महत्व देती है, उसे आप राइटिस्ट कहते हैं, दक्षिणपंथी के नाम से उसे आप जानते हैं। तो भारतीय जनता पार्टी भारत में कैसी पार्टी, दक्षिणपंथी टाइप की पार्टी है, political party है। अब इसी को जब आप डिटेल में पढ़ोगे एक दलीय बहुदलीय को, तो आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो आप इसे डिटेल में समझोगे तो मैं आपको इसी में बहुत सारी सीक्वेंसिंग इसकी बताऊंगा। एक दलीय, दलीय प्रणाली, तो आप इसमें कैसे कैसे बांटते हैं, तो इसके अंदर बहुत से डायमेंशन हम पढ़ेंगे। पहले आप जरा बेसिक समझ लो चीजों का। एक होती है संरचना के आधार पर। देखो on the basis of composition आप देखोगे तो जितने भी पॉलिटिकल थिंकर हैं, उन्होंने संरचना के आधार पर political party को बांट रखा है। हमने ये भी देखा था अपनी पेड क्लास में। जैसे कॉकस है तो कॉकस से आपको समझ में आ रहा हो, कॉकस का मतलब संख्या में छोटा, एक छोटा पॉलिटिकल दल, छोटा जो एकदम छोटी सी पार्टी, जो छोटा सा ग्रुप, कॉकस। संरचना के संख्या के ऐसा, या आप कहते हो संरचना के आधार पर, उनका जो कंपोजिशन है उसके आधार पर। कैडर, political party जो अपना कैडर रखती है, जैसे आप देखते हो कि जो मार्क्सवादी पार्टी उनके कैडर हैं, साम्यवादी पार्टी कैडर हैं, कैडर चलते हैं, बड़ी बड़ी संख्या होती है, उनके कैडर होते हैं। शाखा, जैसे आप देखे हो कि अभी आपने देखा कि सर रिसेंटली आपको देखने को मिलता है कि बीजेपी की भी आजकल आरएसएस शाखा के रूप में शाखा देखते हो आप। सेल, ये भी छोटी छोटी डिवीजन होती है जो फैली होती हैं। मिलिशिया, मिलिशिया क्या होती है मैं आपको समझाऊं तो मिलिशिया का मतलब होता है बेसिकली जो मिलिट्री टाइप की जो पार्टीज होती हैं। जैसे आप देखोगे तो मिलिशिया का एक सीधा सा मतलब है कि जो आपने देखा कि जो फांसीवाद में, नाजीवाद में वहां पर जो पार्टीज बनी वो मिलिशिया टाइप की पार्टी है। अब political party जहां पर लोग सेना की तरह कार्य करते हैं, पूरी यूनिफॉर्म यूनिफॉर्म पहनेंगे और एकदम एकदम काम करेंगे सेना की तरह, तो मिलिशिया उसको आप नाम देते हो, मिलिशिया, मिलिट्री काइंड ऑफ आप कह सकते हो, सैन्य दल भी इसका दूसरा नाम है। तो ये संरचना के आधार पर ही political party कई प्रकार की होती है। तो दुनिया में आप जनरल जो विभाजन करोगे राजनीतिक दलों का, वो ये सामान्य विभाजन आपको देखने को मिलेगा। पहला जैसे एक दलीय हो गई, दो दलीय हो गई, बहुदलीय हो गई। दूसरा है कि विचारधारा के आधार पर आप कहते हो कि ये तो इनकी विचारधारा खराब है, इनकी विचारधारा लेफ्टिस्ट है, ये राइटिस्ट है, ये मध्यम मार्गी है। संरचना के आधार पर कोई शाखा लेकर चलता है, कोई कॉकस लेकर चलता है, कोई सेल है। सेल क्या होता है, छोटे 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 उसके ग्रुप बने होते हैं। मिलिशिया मिलिट्री टाइप की ऑर्गेनाइजेशन, जैसे नॉर्थ कोरिया देखो, चाइना देखो आप, या नाजीवाद फांसीवाद में आप देखोगे तो वहां पर आपको कई प्रकार के ग्रुप देखने को मिलते थे, फाइट ग्रुप, ये ग्रुप, वो ग्रुप। अभी इसके बारे में पढ़ेंगे डिटेल में। तो उनको जो है आप जो नाम देते थे उनको आप जनरली बोलते थे मिलिशिया। मैंने आपको पढ़ाया भी था military type of organisation, comment दिखाई दे रहा। जो सैन्य दल होते हैं उनको आप मिलिशिया के नाम से जानते हैं। ये मैंने आपको समझाया था क्लास में उस दिन। अरे हाँ या ना, प्रियांशी सिंह जी बहुत बढ़िया, सोनिया जी बहुत बढ़िया, राहुल कुंद्रा क्या नाम है, कमल, अब थोड़ा बड़े करो कमेंट भाई, ठीक है। तो आप लोगों ने इस चीज को नोटिस भी किया, आप लोग इस बात को समझ भी गए। तो मिलिशिया मिलिट्री टाइप ऑफ जहां फॉर्मेशन आपको देखने को मिलती है। अब मैं बात करूं दलीय प्रणाली में, तो एक दलीय प्रणाली क्या होती है। सबसे पहले हम एक दलीय प्रणाली को डिस्कस करते हैं कि सिंगल पार्टी सिस्टम क्या होता है। एक दलीय को आप नाम बोलते हो सिंगल पार्टी सिस्टम। इसका आपको नाम क्या है, इसका नाम है सिंगल पार्टी सिस्टम। स्लाइड नंबर टू है सिंगल पार्टी सिस्टम, एक दलीय प्रणाली। ये जनरली जहां पर एक political party की डोमिनेंसी होती है, एक political party, जैसे कि फॉर एग्जांपल एक ही पार्टी सबको चला रही है, एक ही political party होगी। जैसे आप चीन की बात करो, तो इसका क्लासिकल एग्जाम्पल जो है वो चीन है। अगर आप चीन की बात देखोगे तो चाइना की मैं बात करूं तो चाइना में एक सिंगल political party है। सेकंड में एग्जांपल दूं तो क्यूबा, आप क्यूबा को देखोगे तो क्यूबा में भी सिंगल political party सब कुछ चला रही है, एक ही political party है। नॉर्थ में नॉर्थ कोरिया की बात करो, वहां पर भी आप सिंगल political party है, एक political party पूरा देश चलाती है। तो ज्यादातर आप देखोगे तो ऐसे देशों को अलोकतांत्रिक देश कहा जाता है, क्योंकि यहाँ लोगों के पास विकल्प नहीं होता। और आजकल की जो मॉडर्न डेमोक्रेटिक सेटअप है उसका एक सीधा सा मतलब है कि किसी भी कंट्री में जहां जनता के पास विकल्पों का अभाव है उसको आप लोकतंत्र पूर्ण तरीके से नहीं मानते। फॉर एग्जाम्पल मैं आपसे ही कहूं कि अगर कोई कंट्री है या विकल्प नहीं है, या आपके पास विकल्प लाइफ में कम है, आपको एक सीधी दिशा में चलना है, डायरेक्शन एक आपकी फिक्स्ड है, तो आप कहीं ना कहीं इस बात को मानोगे कि आपकी जो सोच है वो एक मतलब एक संकीर्ण हो जाती है, आपके विचारों में खुलापन नहीं आ पाता। तो मॉडर्न पॉलिटिकल जो सेटअप है, जो डेमोक्रेटिक सेटअप है, इनमें अगर लोगों के पास विकल्प अधिक नहीं होते चुनने के तो वो प्योरली लोकतांत्रिक नहीं कहा जाते। और मल्टी पार्टी, एक सिंगल पार्टी सिस्टम होने का मतलब है कि एक political party की ऐसी डोमिनेंस स्टैब्लिश कर देना, वो सिंगल political party अपनी डोमिनेंस स्टैब्लिश कर देती है और उसके माध्यम से आप सब कुछ चलते हो। इस सिंगल political party सिस्टम को भी अगर आप बड़े लेवल पर पढ़ोगे, जैसे आजकल ऑप्शनल में UGC NET में आप पढ़ते हो, तो single political single party system को भी दो आधार पर बांट देते हैं, यानी एक दलीय प्रणाली के भी दो तरीके होते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको समझाना चाहूं, इसको समझने के बाद हम फिर बात करेंगे द्विदलीय प्रणाली की। सर्वाधिकारवादी यानी टोटलिटेरियनिज्म आपने सुना होगा, ये शब्द काफी चल रहा है आजकल, ये शब्द बड़ा चर्चित है। सर्वाधिकारवादी, सर्वाधिकारवादी जो होते हैं यानी सिंगल पार्टी सिस्टम भी दो प्रकार के होते हैं, एक होते हैं लोकतांत्रिक, एक होते हैं सर्वाधिकारवादी। यानी जहां पर भी एकल पार्टी सिस्टम पाया जाएगा वहां वो भी दो प्रकार का होता है। एक तो होता है लोकतांत्रिक डेमोक्रेटिक सिंगल पार्टी सिस्टम, एक होता है वामपंथी लेफ्टिस्ट सिंगल पार्टी सिस्टम, एक होता है राइटिस्ट सिंगल पार्टी सिस्टम। देखो अब आप बोलोगे सर ये क्या किया, देखो ये मैंने क्या किया कि एकल पार्टी सिस्टम को एक बड़े लेवल पे ले गया। तो जो आजकल आप वर्तमान में देखोगे सिंगल पार्टी सिस्टम के भी दो प्रकार है। जैसे मैंने आपको चीन का एग्जांपल दिया, क्यूबा का एग्जांपल दिया, नॉर्थ कोरिया का एग्जांपल दिया, ऐसे ही आप देखोगे जिस जापान है तो जापान में भी जापान लिबरल पार्टी का प्रभुत्व रहता है। लेकिन जापान को आप कभी भी ये नहीं कहते कि जापान को आप चर्चा में सुनते हो कि जापान तो बेकार है, जापान में डेमोक्रेसी नहीं है, नहीं। लेकिन जापान कौन से वाले में, जापान में भी सिंगल पार्टी सिस्टम है। एक प्रकार से आप देखोगे तो वन प्लस का one observance, one plus one dominance एक थ्योरी है ये कि सारी political party जो है उन political party में एक ही political party जो होती है वो डोमिनेंसी रहती है उस political party की। तो आप इसे बोलते हो one plus theory, it is called one plus. एक होता है वन ऑब्जर्वेशन, ये बहुत सुना होगा आपने वन ऑब्जर्वेशन, या आप लोग नाम देते हो वन डोमिनेंट, वन डोमिनेंट ये बहुत चर्चा का है। एक होता है वन ऑब्जर्विंग, एक तीसरा होता है वन ऑब्जर्विंग, ये भी आप देख लो वन ऑब्जर्विंग। थोड़ा ध्यान से सुनना मेरी बातों को, क्योंकि यहां से डायरेक्टली प्रश्न बन जाते हैं। तो ऐसा पॉलिटिकल सेटअप जैसे जापान है, तो जापान लिबरल पार्टी आप लोगों ने सुनी होगी। जापान लिबरल पार्टी इसका एक अच्छा एग्जाम्पल है। मैं एग्जाम्पल को यहां पर लिखूं तो आप समझ लोगे। देखो जापान में भी सिंगल पार्टी है, लेकिन जापान लिबरल पार्टी वो कैसी पार्टी है कि वो ऐसी नहीं है कि कोई सर्वाधिकारवादी अप्रोच की वजह से चाइना है तो चाइना में सर्वाधिकारीवादी, फासिस्ट अप्रोच, फासीवादी, नाजीवादी, या चीन में होगा आप देखोगे तो वामपंथी अप्रोच है। यहां पर क्या सभी पॉलिटिकल पार्टियों से मिलकर, जैसे एक राजा देखा आपने, किसी कंट्री में एक ही राजा है, लेकिन वो राजा जनता के तरीका से बना है, सबने कहा कि ठीक है तुम ही राजा रहिए, तो एक ही political party को सारी पावर दे दी जाती है, सब मिल जाती हैं, सब में एक में सब प्लस हो जाती हैं, एक में सब जाके ऑब्जर्व हो जाती हैं, एक में सब जाके असेंबली हो जाती हैं, तो एक पार्टी की स्थापना हो जाती है, एक ही पार्टी को सारी पार्टी सपोर्ट करती है। लेकिन ये डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल है, तो ये जरूरी नहीं है। कभी कभी आप कंफ्यूज हो जाते हो कि सिंगल पार्टी होगी तो वहां पर डेमोक्रेसी होगी नहीं। नहीं, ये जरूरी नहीं है कि सिंगल पार्टी जहां पर होगी वो डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल नहीं होगा। एकल प्रणाली में भी लोकतंत्र प्रणाली देखने को मिलती है, एक दलीय प्रणाली में भी लोकतंत्र प्रणाली देखने को मिलती है। और मैंने आपको एग्जाम्पल बताया जापान। अगर आप आईएनसी की बात करेंगे, इंडियन नेशनल कांग्रेस, जैसे वर्तमान में आप देखोगे तो वर्तमान में तो ऐसा नहीं है, लेकिन फॉर एग्जांपल हमारा कंट्री जब आजाद हुआ तो हमारी आजादी के बाद 1947 से लेकर 1966 तक का आप दौर देखोगे, उन्नीस सौ बावन में पहला चुनाव हुआ हमारे कंट्री में, उन्नीस सौ बावन से लेकर उन्नीस सौ छियासठ तक का दौर देखो आप, तो इंडियन नेशनल कांग्रेस हमारे कंट्री में सिंगल पार्टी रही और हमारे देश में भी सिंगल पार्टी का ही एक पार्टी का वर्चस्व था। लेकिन ये सेटअप लोकतांत्रिक सेटअप था। आज आप देखो तो कीनिया की बात करो, कीनिया में एक पार्टी जिसे कानू कहते हैं, आप लोगों ने सुना होगा कि नहीं सुना होगा। कानू बहुत ही फेमस है, KANU is very famous political party. KANU आप लोगों ने नाम सुना होगा। कानू जो है इसकी फुल फॉर्म है कीनिया, ये कीनिया की कीनिया की political party है जिसको आप कानू नाम देते हो, Kenya African National Union, Kenya इसका पूरा नाम है कानू। तो जो कानू है वो भी सिंगल political party है, लेकिन वो क्या है कि सारी political party ने मिलकर बनाया है, तो वह डेमोक्रेटिक सेटअप की स्थापना हुई है। वहां पर लोकतंत्र जो है वो एकल लोकतंत्र, एकल पार्टी के अंदर भी डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल को एस्टैब्लिश किया गया है।
बात समझ में आ रही है सभी विद्यार्थियों की? प्रार्थना, सोनिया या जो मुझे रिकॉर्डेड देख रहे हैं, ये वीडियो रिकॉर्डेड के लिए बन रही है, तो जो विद्यार्थी रिकॉर्डेड देख रहे हैं मुझे Political Science Shiksha वाले या मोबी शिक्षा या अदर यूट्यूब चैनल वाले, आपको कोई समझने में दिक्कत नहीं होनी चाहिए। थोड़ा सा एडवांस वर्जन है। देखो देखो ये साधारण बच्चा भी जानता है कि एकल पार्टी का मतलब क्या होता है। एकल पार्टी के भी दो प्रकार होते हैं, एकल पार्टी को भी हमने तीन डिवीजन में बांट दिया, तो आपसे ये एक उम्मीद करी जाती है कि आप इस लेवल पर चीजों को जानो। अब ये जो दक्षिणपंथी है, अब ये कौन सी पार्टी होती है, इसमें आप देखोगे ये सर्वाधिकारवादी अप्रोच है। ये सारी पॉलिटिकल पार्टी को खत्म करके बनते हैं। यानी आपने वो पिक्चर देखी होंगी, मूवीज देखी होंगी जहां मोगैम्बो खुश हुआ, वो सभी को मार के मोगैम्बो बनता है। तो कभी-कभी राजा सभी को मार के बनता है तब वो राजा होता है, और कभी-कभी राजा सभी की साथ राजा बनता है तब वो राजा होता है। तो ये पॉलिटिकल पार्टी वन प्लस की थ्योरी पे काम करती है, वन ऑब्जर्वेशन की थ्योरी पे काम करती है, वन डोमिनेट थ्योरी पे काम करती है। और ये पॉलिटिकल पार्टी सर्वाधिकारवादी अप्रोच पे काम करती है, टोटलिटेरियन के ऊपर बात करती है। यहां पर आप देखोगे दक्षिणपंथी की मैं बात करूं, दक्षिणपंथी राइटिस्ट जो समाज को माने, राष्ट्रवाद को माने। तो आप देखो फासिस्ट, जितने भी फांसीवादी थे, जितने भी नाजीवादी थे, तो मैंने कहा फांसीवादी, फांसीवादी की आप बात कर लें, सारे फांसीवादी जो हैं वो राइटिस्ट है, और इनके जो, जिनके जो दल बने वो सारे दल। इसके अलावा नाजीवादी की मैं बात करूं एग्जाम्पल में, आप नाजीवादी की बात कर लीजिए, तो जितने भी नाजीवादी हैं वो सब, ये सब कैसे राइटिस्ट अप्रोच के हैं। तो ये सर्वाधिकारवादी में एकल दल की व्यवस्था की बात करी जाती है। यहां पर भी एकल दल है। अब मैंने आपसे दो एग्जाम्पल दिए थे वामपंथी लेफ्टिस्ट में, एक, एक तो मैंने आपको बताया चाइना, पानी नहीं है सर यहाँ पे, और सेकंड मैंने बताया आपको क्यूबा। तो China and Cuba are perfect example. भाई चाइना और क्यूबा की आप बात करोगे तो चाइना ऊपर क्यूबा क्या है आप, अच्छा अच्छा चाइना और क्यूबा। अब चाइना और क्यूबा क्या है, उत्तरी कोरिया भी इसमें आप लिख सकते हो, नॉर्थ कोरिया भी ऐसा ही, ऐसा ही एग्जाम्पल है, आप नॉर्थ कोरिया को भी आप इसमें लिख सकते हो। तो देखो ये क्या है, अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए कि प्रश्न ऐसे बनेगा कि एकल दलीय प्रणाली में सर्वाधिकारवादी या एकल दलीय या चीन में किस प्रकार की एकल दलीय प्रणाली पाई जाती है, तो ऑप्शन में अगर दे रखा है सर्वाधिकारवादी, लोकतांत्रिकवादी, तो आप आंसर देंगे सर्वाधिकारवादी। सर्वाधिकारवादी के अंदर वामपंथी विचारधारा है, ये विचारधारा है, लेकिन सर्वाधिकारवाद इसका टाइप है, यानी ये लोग क्या करते हैं, एक ही है, एक ही राजा है, हम ही है सब कुछ। तो ये क्या है, यहाँ विकल्प लोगों के पास है ही नहीं, ये तो अलग ही चीज थी। तो जापान अलग है, चीन अलग है, नॉर्थ कोरिया अलग है, क्यूबा, ये सारे अलग हैं। तो यहाँ पर क्या है, ये जो अलग अप्रोच है, सीधा सीधा प्रश्न आपके एग्जाम पे बनेगा। तो मेरे अकॉर्डिंग सिंगल पार्टिकल सिस्टम को आप आजकल जो प्रश्न बन रहा है Political Science में, वो ऐसे बन रहा है कि सिंगल पार्टी सिस्टम को इस प्रकार से बांट के आप पढ़ सकते हो कि एकल एकल पॉलिटिकल पार्टी जो है उसको इस प्रकार से बांटते हो। फांसीवाद, नाजीवाद प्रेजेंट में खत्म हो चुका है।
बिल्कुल। फांसीवाद और नाजीवाद प्रेजेंट में तो खत्म ही है, कहाँ फांसीवाद और नाजीवाद है, लेकिन राष्ट्रवाद वर्तमान में है। और राष्ट्रवादियों को भी लोग कहते हैं कि वो अप्रोच जो है वो फांसीवादी अप्रोच है। तो कुछ लोग कहते हैं जब बीजेपी राष्ट्रवाद फैलाती है तो बीजेपी की जो अप्रोच है वो फांसीवादी अप्रोच है। तो ऐसा लोगों का मानना है कि प्रो नेशनलिज्म जो है वो फांसीवाद की तरफ लेकर आपको चला जाता है। तो अभी विचारधारा कभी खत्म नहीं होती, विचारधारा हमेशा रहती है। इस बात को आप हमेशा मान लो, आइडियोलॉजी नेवर वैनिश्ड, वो ऑलवेज एग्जिस्ट। वो इनएक्टिव मोड में नहीं है, पर वो है, अवश्य है। अब आप देखो कि आप लोग, हम पहले पढ़ते थे कि प्रो प्रो जब गवर्नमेंट क्या करे, प्रो पुअर हो जाए, तो आज देखो एक एग्जांपल में न्यूज़पेपर पढ़ रहा था हिंदू, उसमें आया था प्रो पुअर गवर्नमेंट का एक स्टेप आया है। गवर्नमेंट ने बोला है कि अब एक साल तक, अगली एक साल तक आपको अनाज जो है, यानी जो लोग उसमें थे बीपीएल में, उनको एक साल तक जो है अनाज फ्री मिलेगा। ये प्रो पुअर एक्टिव गवर्नमेंट का एक डिसीजन है। तो ये समाजवाद के एग्जाम्पल है, परफेक्ट एग्जाम्पल ऑफ समाजवाद है। आप बोलोगे इंडिया आज समाजवादी नहीं है, मिक्स्ड इकोनॉमी है, लेकिन ये समाजवादी एलिमेंट है भाई, समाजवाद ही तो करता है। अगर प्रो पुअर एक्टिविज्म आप देखोगे एक साल के लिए आपने फ्री कर दिया, तो pro poor active pro poor activism जो है वो समाजवादी एलिमेंट है। आज इंडिया में इसका मतलब समाजवाद है, तो आप तो कहोगे नहीं बीजेपी तो समाजवादी काम कर ही नहीं सकती, लेकिन ऐसा नहीं है। विचारधारा नेवर वैनिश्ड, वो कभी खत्म नहीं होती, वो होती है, वो एक्टिव नहीं होती, शांत रहती है, कहीं कहीं पर एक्टिव देखने को मिलती है और कभी कभी एक्टिव देखने को मिलती है। ठीक है, बीजेपी को राइट विंग कहते हैं, राइट विंग को दक्षिणपंथी कहते हैं। एक्चुअली दक्षिणपंथी is right wing, BJP को राइट विंग भी तो कहते हैं, राइट विंग को दक्षिणपंथी कहते हैं। दक्षिण मतलब राइट, ये दक्षिण है <laughs> और लेफ्ट मतलब लेफ्ट, तो राइटिस्ट और लेफ्टिस्ट, लेफ्टिस्ट मतलब लेफ्ट वाला वामा वामपंथी और राइटिस्ट मतलब राइट, दक्षिणपंथी। तो ये इस अप्रोच में आप एकल दलीय प्रणाली को पढ़ सकते हो। एकल दलीय प्रणाली के इतने सारे टाइप हो जाते हैं। अब मैं बात करूं द्विदलीय प्रणाली की, यानी बाई पार्टी सिस्टम की बात करूं या टू पार्टी सिस्टम की मैं बात करूं कि what is the two party system, bi party system क्या होता है, इसको टू पार्टी सिस्टम आप किसे कहते हो। देखो तो द्विदलीय प्रणाली जो मैं बात करूं, जो बाई पार्टी सिस्टम है, द्विदलीय प्रणाली, तो दो दलीय प्रणाली जो बाई पार्टी सिस्टम है इसको बोलते हैं two party system, it is called two party system. अब देखो टू पार्टी सिस्टम के पहले आप एग्जांपल समझो, पहले आप जनरल बच्चा बनो, ये मत मान लेना कि आप ये जान गए कि एकल दलीय पार्टी चाइना में है, क्यूबा में, तो आप political science के विद्यार्थी हो। नहीं, political science के विद्यार्थी ऐसे नहीं होते, वो पॉलिटी के विद्यार्थी होते हैं। political science के विद्यार्थी का भी गुण होता है। टू पार्टी सिस्टम, जैसे आपने इंग्लैंड का खूब नाम सुना है, डेमोक्रेटिक पार्टी, लिबरल पार्टी, मैंने आपको आईजीपी में पढ़ाया भी होगा। तो कुछ कुछ परफेक्ट एग्जाम्पल है। अमेरिका में आप लोगों ने खूब सुना, खूब अमेरिका में आप सुनते हो कंजर्वेटिव्स के बारे में।
तो जैसे एग्जाम्पल में आप देखोगे तो इंग्लैंड है, England is a perfect and classical example of two party system. आप अमेरिका की बात करेंगे तो अमेरिका में भी आप देखेंगे वहां पर भी टू पार्टी सिस्टम है। भाई अमेरिका में दो ही political party तो एग्जिस्ट करती है, जनरली साधारण दो ही political party है अमेरिका में। ऑस्ट्रेलिया की आप बात करें तो ऑस्ट्रेलिया को आप देखो वहां पर भी टू political party सिस्टम है, तो मैं कह सकता हूं ऑस्ट्रेलिया। तो एग्जाम्पल हो गया इंग्लैंड, अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया, ये क्लासिकल एग्जाम्पल्स हैं जहां टू political party सेटअप पाया जाता है। अब टू political party सेटअप क्या होता है? जहां दो political party जो हैं उनकी सरकार आपको देखने को मिले। जैसे इंग्लैंड में देखा डेमोक्रेटिक पार्टी और लेबर पार्टी, आपने अमेरिका में देखा कंजर्वेटिव पार्टी तो रिपब्लिकन। तो इस प्रकार से जहां पर दो political parties का आपको डायमेंशन देखने को मिले। अब इसको भी डिटेल में पढ़ लेते हैं हम, टू पॉलिटिकल पार्टी सिस्टम को मैं समझाता हूं आपको। थ्योरी काम करती है टू प्लस, दो दलीय प्रणाली, डुअल पार्टी सिस्टम जो है इसमें टू प्लस की थ्योरी काम करती है। टू प्लस की थ्योरी क्या, देखो वहां जो मैंने आपको बताया था सिंगल पार्टी सिस्टम, तो वहां पर मैंने आपको वन प्लस की थ्योरी बताई थी। बेटा इसको याद रखना क्योंकि आजकल नई नई प्रोफेसर इससे प्रश्न बना रहे हैं। वन प्लस की थ्योरी एक दलीय प्रणाली में काम करती है, तो वन प्लस वन समझ में आ गया। और टू प्लस की थ्योरी दो दलीय प्रणाली में कार्य करती है। दो दलीय प्रणाली जहां पर भी आपको देखने को मिलेगी, जैसे ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, इंग्लैंड, ये एग्जाम्पल्स तो मैंने आपको दिए थे अभी, यूएसए, अमेरिका, ब्रिटेन, ठीक है, या England the one example, Australia the two example. ये आपकी समझ में आ गया। तो इसमें टू प्लस में आप देखोगे जहां पर भी दो प्रकार की political party पाई जाती हैं, जैसे ये माना जाता है कि जहां दो दलीय प्रणाली है ये परफेक्ट एक कॉम्बिनेशन होती है पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी के लिए। जिस कंट्री में आपको पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी देखने को मिलेगी, जिस कंट्री में आपको संसदीय प्रणाली देखने को मिलेगी, उस संसदीय प्रणाली वाला देश जो भी होगा उस प्रणाली के कंट्री में आपको टू पॉलिटिकल पार्टी सिस्टम देखने को मिलेगा। जहां पर भी, जहां पर भी द्विदलीय प्रणाली होगी, क्योंकि पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में एक एस्पेक्ट है, एक पॉइंट है कि पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी जहां पर भी आप देखोगे उसमें पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में दो प्रकार की चीजें होती हैं, एक सरकार और एक विपक्ष। राष्ट्रपति प्रकार की सरकार में political party एक भी हो सकती है, काम चलेगा, लेकिन जहां पर भी सच्चा संसदीय प्रकार की प्रणाली होगी वहां पर दो ही political party आपको देखने को मिलेंगी। तो पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में एक एस्पेक्ट है कि एक तो सरकार होनी चाहिए, सरकार की पार्टी, और एक होना चाहिए विपक्ष की पार्टी। तो जहां पर भी साधारण तरह आप लोग टू political party सिस्टम देखोगे वहां पर आपको parliamentary form of the government देखने को मिलेगी। ये मैं आपको बता रहा हूं, ये ज्यादातर है। अब अमेरिका में भी two two political party system है, तो अमेरिका में है तो हो सकता है, क्योंकि वहां तो president presidential form of the government है। और प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ the government में टू पार्टी सिस्टम भी हो सकता है, सिंगल पार्टी सिस्टम भी हो सकता है, मल्टी पार्टी सिस्टम भी हो सकता है। लेकिन जहां पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ the democracy है वहां कम से कम दो पॉलिटिकल पार्टी का होना बहुत जरूरी है। जैसे इंडिया है तो इंडिया में मल्टी पार्टी सिस्टम है, ठीक है, एक विपक्ष में एक सरकार में, लेकिन टू political party तो कम से कम है ना भाई। अब चाइना की तरह चाइना में बोलो, चाइना में पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ the government है, मान के चलो आप, ऐसा तो है नहीं अभी, तो वहां कैसे आप बताओगे भाई पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ the government का सीधा सा मतलब होता है कि ऐसी फॉर्म ऑफ the government जहां जहां एक पक्ष और एक विपक्ष की पार्टी दोनों होनी चाहिए। This is the perfect example, ठीक है। एक मिनट मैं आप लोगों की लूंगा। This is the perfect example. इस नंबर पे जरा एक बार फोन करना, जरा इस फोन को उठाना जरा, ठीक है। This is the perfect example. एक सेकंड, एक कॉल मेरा अर्जेंटली है। आज हम माता वैष्णो देवी जा रहे हैं, हमारी ट्रेन है, तो माता वैष्णो देवी से आप लोगों के लिए हम कोशिश करेंगे माता वैष्णो देवी आपको बहुत प्रकार के आशीर्वाद दें, और हम उम्मीद करेंगे कि हम आपके लिए भी कुछ आशीर्वाद लेकर आए माता रानी से। तो आज हमारी वैष्णो देवी की यात्रा है और मैं ये दुआ मांगूंगा माता से कि हमारे सभी विद्यार्थी जो हमसे पढ़ रहे हैं और नहीं भी पढ़ रहे हैं, हर विद्यार्थी जो मेहनत कर रहा है वो सभी सफल होने चाहिए अपने जीवन में। सफलता का मतलब लेकिन सिर्फ नौकरी नहीं होता, ऐसा मेरा मानना है, क्योंकि मैंने खुद के लिए कभी नौकरी नहीं मांगी, तो तुम मुझसे उम्मीद नहीं कर सकते कि मैं नौकरी मांगूंगा, because भगवान आपको जो देता है वो आपके बेस्ट के लिए देता है। कभी कभी क्या करते हो आप भगवान के मंदिर में जाते हो, कहते हो मुझे नौकरी दे, भगवान सोचता है अच्छा नौकरी चाहिए तुझे, ले मर जिंदगी भर जा। तो कभी कभी आप भगवान से एक रुपया मांगने जाते हो, लेकिन उसके लिए उसने आपके लिए एक करोड़ की प्लानिंग कर रखी होती है। कभी कभी आप करोड़ मांगने जाते हो, भगवान ने आपके लिए अरबों की प्लानिंग कर रखी होती है। कभी कभी आप जो मांगने जाते हो उससे बेटर भगवान सोच के चलता है। तो मेरी ऐसी फिलोसफी है, मेरा ऐसा मानना है कि भगवान के सामने के जाने के बाद मैं ये सोचता हूँ कि भगवान जो आप सोचोगे वो बेहतर सोचोगे और वही करना चाहिए जो ऊपर वाले की इच्छा है, तो आपके साथ भी अच्छा ही होगा। तो मेरा मानना नौकरी लगना एक सफलता नहीं होती, ये मेरा ऐसी मेरी पर्सनल सोच है। चलिए, इससे आप बिल्कुल अलग सोच सकते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो फिर भी मैं आपकी बेहतरी के लिए दुआ मांगूंगा। तो सरकार और विपक्ष जो है, ये दो दलीय प्रणाली, political party two two plus political party system जो है आपको देखने को पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ the government में जनरल देखने को मिल जाता है।
इसके बाद बात करो बहुदलीय multi political party system, multi. अब मल्टी पॉलिटिकल पार्टी सिस्टम आपको कहां देखने को मिलता है? तो ये पार्टी सिस्टम वो है जहां बहुत सारे दल आपको देखने को मिलेंगे। जैसे आप बात करो, ऐसे बहुत सारे ऐसे कंट्री हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं बात करूं भारत की, आपका खुद का देश है इंडिया। अब भारत की बात करो, भारत में खूब सारे कंट्री हैं। आप स्विट्जरलैंड की बात करो तो भैया यहाँ पर आप देखो, यहाँ पर भी आपको खूब सारे सॉरी खूब सारी पॉलिटिकल पार्टी स्विट्जरलैंड में हमेशा ये चलता रहता है। भारत की बात करो, फ्रांस की बात करो आप, फ्रांस में भी आप पॉलिटिकल पार्टी देखने को मिलती हैं। पाकिस्तान की बात करो आप, पापी पाकिस्तान, इसमें भी आपको पॉलिटिकल पार्टी देखने को मिलती है खूब सारी, आपको काफी सारी पॉलिटिकल पार्टी देखने को मिलती है। और देखोगे आप एग्जाम्पल में स्पेन देखो आप, इसके बाद इटली देखो आप, इसमें आपको खूब सारी पॉलिटिकल पार्टी जो एग्जाम्पल्स हैं जो देखने को मिल रहा है। France, Pakistan, Spain, Italy, these are the country where you find जहां पर आपको मल्टी पार्टी सिस्टम देखने को मिलता है। हाँ प्रियांशी बिल्कुल, क्या लिखा आपने? आप इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट मार्क करते जाओ, हम नोट करते जाएंगे चलेंगे। हाँ इंपॉर्टेंट, आप इंपॉर्टेंट पॉइंट आप नोट करते चलें, ये इंपॉर्टेंट ही मैं बता रहा हूँ क्योंकि ये काफी इंपॉर्टेंट है जो मैं पढ़ा रहा हूँ आपको, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ही आपको मैं कवर करा रहा हूँ। तो बहुदलीय पार्टी सिस्टम होता क्या है कि जहां पर मल्टी पार्टी सिस्टम आपको देखने को मिलेगा। अब मल्टी पार्टी सिस्टम जहां एक से ज्यादा राजनीतिक दल है, अब एक से ज्यादा मतलब दो से भी ज्यादा है, क्योंकि मैंने मल्टी कहा और मल्टी का मतलब होता है कि जहां कोई चीज एक से ज्यादा हो, वैसे तो सिंपली, लेकिन हम डुअल पढ़ चुके हैं तो इसका मतलब दो से भी ज्यादा हो। तो आप देखेंगे जब मिलीजुली सरकारें बनती हैं, जो जहां पर भी बहुदलीय प्रणाली सिस्टम आपको देखने को मिलेगा, कुछ विशेषताएं होंगी यहाँ की, तो मिलीजुली सरकारें बनेंगी। क्योंकि अब आप कहोगे सर ऐसा क्यों होगा, जरूरी थोड़ी ना है, जरूरी है। देखो क्यों जरूरी है भाई। अब आपकी जनसंख्या, हमारे कंट्री की कोalition गवर्नमेंट, हमारे कंट्री की जनसंख्या है एक फिक्स जनसंख्या है। अब आपने उसमें एक, जैसे एक एक रिसोर्स आपके पास जनसंख्या है ना वोट डालने का, तो उसमें एक आदमी चुनाव लड़ रहा है, फिर दस आदमी चुनाव लड़ रहे हैं, तो वोट परसेंटेज बढ़ जाएगा, और वोट परसेंटेज बढ़ जाएगा तो क्लियर विनिंग किसी के पास बहुमत नहीं आएगा। जब क्लियर विनिंग किसी के पास बहुमत नहीं आएगा तो सिंपल सी बात है कि फिर तो आप गड़बड़ हो जाएगी। तो इसीलिए क्या है कि उसमें आप देखते हो कि सरकारें मिलीजुली बनती है, डेमोक्रेटिक सेटअप जो होते हैं वो कोalition गवर्नमेंट के बनते हैं। सेकंड है कि ऐसे ज्यादातर जो कंट्री होते हैं जहां पर सरकारें बहुदलीय मिलती है, ज्यादातर लोकतांत्रिक कंट्री होते हैं, लोकतांत्रिक देश आपको देखने को मिलेंगे जहां पर, क्योंकि जो डेमोक्रेटिक कंट्री होंगे वहां डेमोक्रेसी में हर आदमी को चुनाव लड़ने और वोट डालने का अधिकार प्राप्त होता है। जब वोट डालने का अधिकार प्राप्त है, चुनाव लड़ने का अधिकार प्राप्त है, तो अपनी पॉलिटिकल पार्टी बना देगा, पॉलिटिकल पार्टी बना देगा। लेकिन एक चीज में है, एक प्रॉब्लम है कि यार राजनीतिक व्यवस्था जो होती है, पॉलिटिकल सेटअप जो होते हैं, थोड़े कम स्थायी होते हैं। यानी आप देखोगे इंडिया है तो सरकार बनी, पूरी सरकार पांच साल रहेगी, इसकी गारंटी नहीं है, इसकी कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि सरकार के पास कब मेजोरिटी चली जाएगी और मेजोरिटी डिपेंड करती है उसके साथ की political party पे। तो आप ये कह सकते हैं कि लोकतांत्रिक जो देश हैं इनमें एक प्रॉब्लम मिलती है, मल्टी पार्टी सिस्टम होता है कि यहाँ सरकारें कम स्थायी होती हैं, कम स्थायी सरकारें। ये एक पॉइंट है जिस पॉइंट को आप समझ सकते हैं, जिस पॉइंट को आप लिख सकते हैं कि यहाँ पर जो गवर्नमेंट होती है लेस स्टेबल होती है, लेस स्टेबल गवर्नमेंट जनरली आपको देखने को मिलेगी, जहाँ पॉलिटिकल सेटअप जो है वो मल्टी पार्टी सिस्टम आपको पाया जाएगा। तो मल्टी पार्टी सिस्टम में बहुत political party आपको देखने को मिले, और वो political parties क्या करती रहे कि आपस में जो political parties हैं वो आपस में आप देखते हो कि आपस में लड़ती रहती हैं, झगड़ती रहती हैं, आपस में काम करती हैं। फॉर एग्जाम्पल स्विट्जरलैंड की बात करो आप, स्विट्जरलैंड एक कंट्री है, वहाँ पर आप स्विट्जरलैंड में सोशल डेमोक्रेट्स हैं, रेडिकल डेमोक्रेट्स हैं, लिबरल डेमोक्रेट्स हैं, इवन आप देखेंगे तो कम्युनिस्ट पार्टी भी है वहाँ पर। ये लोग आपस में, इंडिया की आप एग्जाम्पल देखो, इंडिया में कांग्रेस है, बीजेपी है, इसके अलावा Bahujan Samajwadi party, Aam Aadmi party, number of parties की लाइन लगी हुई है। तो स्विट्जरलैंड से फॉर एग्जाम्पल मैं बताया तो आप कभी कभी लिख सकते हो, आपको कभी कभी चीज़ें पूछ ली जाती हैं एग्जाम में, तो आप इनको भी एक बार कभी कभी लिख सकते हो। फॉर एग्जाम्पल स्विट्जरलैंड की बात करो तो यहाँ पर मल्टी, इंडिया की तो बात आप सभी जानते हो कि इंडिया में कौन सी कौन सी political party, और इंडिया को हम डिस्कस करेंगे अगले एक चैप्टर में, इंडिया के ऊपर एक अलग एक लेक्चर होगा और वो साधारण बच्चों के काम आता है, इसलिए मैंने सोचा कि अब मैं आपको थोड़ा सा स्पेशल चीज दे दूं। सोशल डेमोक्रेट्स, ये आप लोगों ने सुना होगा स्विट्जरलैंड में एक अलग से है। इसके अलावा रेडिकल डेमोक्रेट्स, ये भी आपको वहां देखने को मिलते हैं। कौन से? Radical democrats, social democrats, radical democrats, liberal democrats, liberal liberal democrats. कभी कभी कुछ विद्यार्थियों को मेरे प्रोनाउंसिएशन दिक्कत हो जाती है। अब भाई देखो, हम हिंदी मीडियम से पढ़े लिखे, गांव में प्राइमरी में ही पढ़े, वैसे तो इंग्लिश मीडियम से भी पढ़े हम, communist party of India, communist party. तो अब लेकिन कोई बच्चा जब हिंदी मीडियम में बचपन में प्राइमरी में पढ़ लेता है तो एक बात की समस्या उसके साथ हमेशा आती है, जब अंग्रेजी कितनी पढ़ ले उसका प्रोनाउंसिएशन हमेशा उस लेवल का नहीं हो पाता। तो बहुत सारे मैंने कमेंट पढ़े, मेरी कुछ क्लासेस में कुछ कमेंट पढ़ रहा था मैं, बहुत ट्रेंडिंग क्लासेस हैं, कुछ बच्चों के कमेंट आ रहे थे कि सर इसमें आपने तो आपका प्रोनाउंसिएशन आप क्या बोलते हो, कम्युनिस्ट, लिबरल, तो वो यार वो जीभ ना थोड़ी अपनी ना टंग जो है वो इतनी अच्छे से मतलब वो नहीं हो पाती उतना, लेकिन आप समझ रहे हो, ये अच्छी बात है। तो लिबरल डेमोक्रेट्स हो गए, कम्युनिस्ट पार्टी हो गई, ठीक है, आपके सोशल डेमोक्रेट्स हो गए, रेडिकल डेमोक्रेट्स हो गए, ये आपको देखने को मिलेंगे कहाँ? स्विट्जरलैंड में। ये आपस में लड़ते रहते हैं, इनकी जो मल्टी political party सिस्टम है। फ्रांस की बात करो, फ्रांस में देखोगे सोशलिस्ट हैं, कम्युनिस्ट हैं, लिबरल हैं। फ्रांस के एग्जाम्पल में फ्रांस की बात बताऊं तो फ्रांस को भी आप देखोगे तो फ्रांस में भी आप पाते हो कि फ्रांस में लिबरल हैं, ये आपस में बोलते हैं भैया लिबरल हैं, कम्युनिस्ट हैं। कम्युनिस्ट तो दुनिया में हर जगह है, क्योंकि मार्क्स ने ऐसा बीज बोया कि हर जगह। सोशलिस्ट ये भी आपको देखने को मिलते हैं, ये भी एग्जाम्पल है फ्रांस का। और यही आप देखोगे इटली के बारे में, तो इटली में भी कम्युनिस्ट हैं, लिबरल हैं, बस सोशलिस्ट को वहाँ सोशलिस्ट डेमोक्रेटिक कहते हैं। अगर इटली के एग्जाम्पल आपसे कभी पूछ ले, इटली में आप देखोगे तो इटली में भी जो ग्रुप है, इटली में भी आप पाओगे इटली में क्या क्या है, तो इटली के अंदर आप देखेंगे, इटली के अंदर आपको लिबरल देखने को मिलेंगे, लिबरल क्योंकि मल्टी पार्टी सिस्टम है ना। इटली के अंदर आपको कम्युनिस्ट देखने को मिलेंगे, कम्युनिस्ट, लेकिन वहाँ सोशलिस्ट जो है वो डेमोक्रेटिक है, तो सोशलिस्ट भी आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन सोशलिस्ट कौन से? सोशलिस्ट डेमोक्रेटिक है। तो ये क्या है? ये बेसिकली मल्टी पार्टी सिस्टम है जो आपको देखने के लिए मिल जाता है। इसके जो नोट्स हैं वो हमने आप लोगों के लिए अपलोड करा दिए हैं, इसके नोट्स आप लोग को मिल जाएंगे। नोट्स हैं इसके, political parties के जो नोट्स हैं ये हमारे यहाँ ऐसे नोट्स मिलते हैं आप लोगों को। ये नोट्स आप लोग इनको देख सकते हैं, ये नोट्स हैं, तो इन नोट्स को आप पढ़ोगे तो आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा। और उस नोट्स में मैंने यूजीसी, देखो थोड़ा नोट्स में एक चीज़ आपको नोटिस करने को मिलेगी, इसमें बेसिक चीज़ें ज़्यादा नहीं है, क्योंकि एडवांस लेवल के एग्जाम क्रैक करने के लिए मैं नहीं चाहता कि नोट्स एक क्वेश्चन भी पेपर में बाहर मिले, इनसे ही प्रश्न मिलेगा आपको पेपर में। तो कभी कभी कुछ विद्यार्थियों को प्रॉब्लम होती है, बेसिक नहीं है नोट्स के अंदर। बेसिक क्यों नहीं है? क्योंकि हमने एडवांस लेवल नोट्स तैयार किए। अब ऐसा होता है कि कोई बेसिक चीजें आपको पढ़ा रहे हो तो बेसिक चीजें ऐसी होती हैं कि जो आप जनरल आपको अच्छा लगता है पढ़ने में, लेकिन एग्जाम में उनसे कोई मतलब नहीं होता। आज जो मैंने पढ़ाया बेसिक था, इसमें से एग्जाम में आएगा कि नहीं आएगा ये अलग बात है, लेकिन हाँ आप इसे बेसिक कह सकते हैं, बेसिक है। तो ये हो गया। अब इसको जब political science के अकॉर्डिंग पढ़ोगे तो डुजर की बात करो, पॉलिटिकल थिंकर है, ठीक है, कई सारे पॉलिटिकल थिंकर हैं जो मैंने आपको बताऊंगा अभी। देखो वर्तमान समय मॉडर्न पॉलिटिकल थॉट की बात करो तो आजकल political parties को जो है, political parties जो है आजकल जो है ऐसी बटी हुई सी नहीं है। आजकल पॉलिटिकल पार्टी का जो डायमेंशन है बहुत फैल चुका है भाई। आजकल आप देखोगे तो political party का डायमेंशन खूब सारा फैल चुका है। आजकल political party सोशल मीडिया का जमाना है, आजकल जो है अलग अलग जमाने हैं, तो आजकल political party का नेचर भी समझ में नहीं आता। आजकल political party का अलग अलग डायमेंशन है। तो ये political party का प्रश्न था, यहाँ से एक प्रश्न एग्जाम में बन जाता है। इसकी हम दो डायमेंशन कवर कर चुके। तो अब हम पढ़ेंगे, जो क्लास हमारी चलेगी उस क्लास में हम जो कवर करेंगे वो कवर करेंगे कि जो मॉडर्न मॉडर्न जो political party का डिवीजन है, यानी मैं मॉडर्न की बात कर रहा हूं आधुनिक युग में, आधुनिक समय पर आप देखेंगे तो कई विचारक तो कहते हैं तो आजकल तो विचार है कैच ऑल पार्टीज। भाई जो मॉडर्न समय है, मॉडर्न समय में political parties को बांट ही नहीं सकते। आधुनिक समय में आप देखेंगे जो उस समय हुआ करता था, फांसीवाद की बात आप पूछ रहे थे, तो फांसीवाद में shock troops, red guard, storm troops, red guard, लाल दस्ता, ये सब पहले मिलते थे। वर्तमान में तो ऐसा कुछ भी नहीं है। वर्तमान की बात करें तो वर्तमान में तो political parties बड़ी अलग हो चुकी हैं। भाई आज आप देखो कि जब उन्नीस सौ सैंतालीस में हमारा देश आजाद हुआ था तब political parties का नेचर कितना अलग था। तो आधुनिक समय में पॉलिटिकल पार्टी के नेचर की बात करूं तो that is very different. भाई आजकल तो बहुत अलग है, उस समय आज समय में जमीन आसमान का अंतर है, है कि नहीं है भाई। उस समय पॉलिटिकल पार्टी का नेचर बहुत अलग था, आजकल पॉलिटिकल पार्टी का नेचर देखो, आजकल सोशल मीडिया का जमाना है तो पॉलिटिकल पार्टीज का नेचर अलग है। आजकल तो ये है कि कैचुअल पार्टीज, आजकल तो पॉलिटिकल पार्टी जो है उनका जो नेचर है, उनकी प्रकृति है, उसको आप समझ नहीं सकते, वो डिफरेंट है, प्रकृति बहुत अलग है, नेचर बहुत अलग है। तो आजकल की political parties को समझने के लिए हमारी एक political science के जो नोट्स हैं, यूनिट है, वो हम यूनिट पढ़ेंगे, अगली यूनिट हम पढ़ेंगे, तो यूनिट में इन चीज़ों के बारे में बात करेंगे। तो अभी तक जो मैंने आपको क्लास में पढ़ाया था वो हमने दो डायमेंशन कवर कर ली थी। डायमेंशन नंबर वन हमने पढ़ी थी विचारधारा, ये वामपंथी, मध्यम वर्गीय, दक्षिणपंथी में पढ़ा चुका हूं आपको, बताओ कमेंट करके हाँ या ना। संरचना में काकस क्या होता है, कैडर क्या होता है, ये शाखा क्या होती है, ब्रांच, सेल, सेल कुछ नहीं होता, सेल होता है एक प्रकार से डिविजनेबल होता है। मिलिशिया, मिलिट्री political party, ये मैं आपको पढ़ा चुका हूं, ये मैं आपको पढ़ा चुका हूं और मुझे लगता है ये आपको समझ में भी आ गया होगा। मिलिशिया, जैसे मिलिशिया की बात करो तो मिलिशिया कई प्रकार के होते हैं। अगर आप मिलिट्री political party की बात करो, मिलिशिया की बात करो, तो मैंने आपसे कहा था कि मिलिशिया जो है जनरली ये मिलती थी फांसीवादी, नाजीवादी समाज में, military political party in the form of the military. जैसे आपने देखा मार दस्तो, आपने नाम सुना होगा मार, आ, क्या बोलते हैं इसको, बोलते हैं मार दस्तो। आपने नाम सुना होगा लाल, लाल ग्रुप, जिसे बोलते थे लाल, आ, लाल रक्षकों, रेड गार्ड, आपने सुना होगा। तो ये जो नाम थे बड़े पॉपुलर थे, that is called red guard, ये उसी में मिलते थे भाई। जो political party थी उनके सदस्यों को रेड गार्ड कहते थे, मार दस्तो बोलते थे, शॉक ट्रूप्स, शॉक ट्रूप्स, इनके इतने सारे नाम हुआ करते थे, इतने नामों से इन्हें जानते थे। मार दस्तो, लाल रक्षको, तूफानी दस्तक, तूफानी दस्ते, ये भी एक नाम, तूफानी दस्ते। तो ये बेसिकली ये पॉलिटिकल पार्टी आजकल तो नहीं है भाई, स्टॉर्म तरीका से हो गया, स्टॉर्म ट्रूप्स हो गया, तो ये हुआ करते थे स्टॉर्म ट्रूप्स। तो ये जनरली हो गए कौन से वाले, इनको मिलिशिया बोलते थे, मिलिट्री टाइप ऑफ जो political party होती थी। जैसे मैंने आपको बताया फांसीवादी, भाई फांसीवादी ऐसे चलाते थे, हिटलर के समय पर यही हुआ करती थी नाजीवादी, ठीक है। तो वहां की जो political party के ये नेचर थे। अब हमें जो समझना है वो एकल संरचना आपने समझ ली, बहुत संरचना आपने समझ ली, तो मुझे लगता है आपकी समझ में चीजें आ गई। अब हम मॉडर्न समझेंगे कि मॉडर्न में जो थिंकर हैं, अब थिंकर का जो पार्ट है कि डुजोर के अलावा जो मॉडर्न थिंकर हैं वो कहते हैं कि इसका जो डिवीजन है बेकार है, किसी काम का नहीं है। तो what are the modern thinkers, जो आजकल के पॉलिटिकल के हमारे मॉडर्न थिंकर हैं उनके विचार क्या है, उनका कैसे कहना है कि political party के डिवीजन को आप कैसे कर सकते हो, कैसे डिवीजन होगा political parties का। तो next class we will discuss the basic thinkers of political parties, और उसके बाद ये चैप्टर आपका ओवर है। तो अभी आपकी क्लासेस जो होंगी वो दो तीन दिन ऑफ रहेंगी, क्योंकि मैं आज वैष्णो देवी जा रहा हूँ और मैं कल दर्शन करूंगा आप लोगों के लिए, अपने लिए भी, ठीक है। और नेक्स्ट डे मैं आ जाऊंगा। तो प्रोबेबली आज तारीख कितनी है, पच्चीस की ऑफ रहेगी, छब्बीस की ऑफ रहेगी और सत्ताईस की ऑफ। सत्ताईस की तो नहीं रहेगी प्रोबेबली, सत्ताईस को तो हम आ ही रहे, पच्चीस और छब्बीस की आपका ऑफ रहेगा, ठीक है। दो दिन की आपकी छुट्टी, आप आनंद लीजिए, आनंद मत लीजिए, आप पढ़िए। जो नोट्स मैंने दिए नोट्स को खींच के पढ़िए, क्योंकि political parties के जो नोट्स हैं हमारे, इनमें political parties के नोट्स में आप करीब पच्चीस तीस पेज हैं और इनको याद करना भी अपने आप में कठिन कार्य है। तो इनको ढंग से पढ़ें और ढंग से पढ़ने के बाद आप हमें अगली क्लास में मिलें। जो विद्यार्थी हमारी क्लास को रिकॉर्डेड देख रहे हैं उन विद्यार्थियों से हमारा अनुरोध है कि आप जो हमें रिकॉर्डेड देख रहे हैं साहब, आप जो रिकॉर्डेड हमें देख रहे हैं, रिकॉर्डेड हमारी क्लास ले रहे हैं, आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं हमारे एप्लीकेशन पर। आप ये क्लासेस दो चैनलों पर देख रहे होंगे, एक तो हमारा चैनल है Political Science Shiksha, इस पर आप क्लास देख रहे हो, या मोबी शिक्षा पे देख रहे हो। एक एप्लीकेशन है जिसका नाम है मोबी शिक्षा, ये S H I K S H A. आजकल की दुनिया में लोग शिक्षा की स्पेलिंग गलत लिखते हैं, शिक्षा की स्पेलिंग नहीं पता, शिक्षित लेने चले हैं। मोबी शिक्षा इस नंबर, इस पे आप जाके देख लेंगे, आप इस नंबर पर फोन कर लेंगे तो आपको वर्तमान में हमारे यहाँ UGC NET और टीजीटी पीजीटी के बैचेस मिल जाएंगे। और ऑप्शनल भी अब मैं शुरू करूंगा, पीजीटी टीजीटी ऑप्शनल आप बीपीएससी के लिए पढ़ोगे तो ऑब्जेक्टिव फॉर्म में आपको मिल जाएगा। सब्जेक्टिव आंसर राइटिंग हम आगे शुरू करेंगे। प्रियांशी तुम्हारे तो मजे आ गए, प्रियांशी देखा तुम्हारे तो मजे आ गए। प्रियांशी सब्जेक्टिव पढ़ रही थी लेकिन अभी ऑब्जेक्टिव पेपर आ गया। तो भाई बीपीएससी में जो ऑप्शनल हो गया, बीपीएससी का आप लोग फॉर्म फिल कर देना सभी विद्यार्थी, उसमें ऑप्शनल अब ऑब्जेक्टिव हो गया है और ऑब्जेक्टिव हो गया उसमें भी आपको जो है पचास मार्क्स लेके आने, इसके नंबर नहीं जुड़ेंगे। It's a good form, ठीक है। तो आप इस नंबर पर कॉल करके आप हमें फोन कर लें, eight seven triple zero seven eight nine one seven. पट्टी से रन कर दो एक बार जरा, eight seven triple zero seven eight nine one seven. इस नंबर पर नीचे भी पट्टी चल रही है, एप्लीकेशन आप डाउनलोड करना, ये पहले ही आपको रन करनी थी, ठीक है। चलिए फिर बाय, नमस्कार। कमेंट करना पक्का कैसे लगा। जय हिंद दोस्तों।